सुप्रभात बच्चों, संस्कृत की कक्षा में आपका स्वागत है और आज हम विद्या सर्वस्व भूषणम का पुनरावृत्ति कार्य करेंगे। तो इसमें सबसे पहले अभ्यास एक को देखें। जैसे इसमें एक ही संस्कृत पद में उत्तर देना है, यानी एक शब्द में उत्तर देना है और उस शब्द संस्कृत में ही उत्तर देना है आपको, क्योंकि सवाल संस्कृत में पूछे जा रहे हैं। तो पहला प्रश्न है, कह नक्षत्राणाम भूषणम, तो ये उदाहरण के रूप में दिया हुआ है चंद्र। दूसरा है ख नंबर, पति कांसा भूषणम, तो इसका उत्तर होगा नारीणाम। ग है विद्या कस्य भूषणम, तो इसका उत्तर है सर्वस्य। घ है केन हीना न शुभन्ते, तो इसका एक शब्द में उत्तर होगा विद्या। अंगा है माता इव का रक्षति, विद्या, इसका उत्तर होगा। दूसरे में सही कथनों के आगे आपको चिन्हित करना है, तो इसमें पांच वाक्य दिए हुए हैं जिसमें कि घ और अंग, आप पुस्तक देखेंगे और उसमें घ और अंग, घ है विद्या संचयात शयम आयाति सही है, और अंग है कल्पलता इव विद्या सर्व साध्यति, ये भी वाक्य सही है, ये दो वाक्य सही है। चौथा है आपको संधि विच्छेद करना है। कोशो अयम, कोश जोड़ अयम। ख है कल्पलतेव, कल्पलता जोड़ इव। ग है पृथ्व्या भूषणम, पृथ्व्या जोड़ भूषणम। चंद्रो नारिणाम, यानी कि चंद्र जोड़ जोड़ नारिणम। को अपि, कह जोड़ अपि। निर्गंधा इव, निर्गंधा जोड़ इव। तो बच्चों ये था संधि विच्छेद। अब आपको छठा नंबर का जो सवाल है, दिए गए शब्दों के उचित रूपों में रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। तो क नंबर में लक्ष्मी तनोती उदाहरण है। ख है अयम, इदम के स्थान पर अयम हो जाएगा, अयम अपूर्वम कोश अस्ति। ग है रूप यौवन संपन्ना अपि विद्याहीना न शोभन्ते, विद्याहीन दिया हुआ है, विद्याहीना हो जाएगा। विद्या कांता इव खेदम अपनयति, कांता इसमें वही शब्द है जो दिया हुआ है। विद्या दिक्षु वितनोति, इसमें भी कीर्ति शब्द ही आएगा। विद्या दिक्षु कीर्ति वितनोति। विद्या कोश क्षयम आयाति, संचयम, इसमें संचय दिया हुआ है, संचयम क्षयम आयाति, विद्या कोश संचयम क्षयम आयाति। तो बच्चों इस तरह से अभी आपने विद्या सर्वस्व भूषणम का पुनरावृत्ति कार्य किया। अगली कक्षा में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।